कुर्सी की रेस, कौन सीएम फेस? नमस्कार, मैं हूं अपर्णा मौसम। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बीजेपी ने जीत हासिल की और जीत के बाद अब शुरू हो गई कुर्सी की लड़ाई। चुनाव जीतने के बाद अब बारी सरकार बनाने की है। दिग्गज नेता मुख्यमंत्री की रेस में है, लेकिन कौन इस रेस से बाजी मारेगा यह भी बाकी है। प्रदेश से लेकर दिल्ली तक की दौड़ शुरू हो गई है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कई बड़े और कद्दावर नेता खुद को सीएम के तौर पर देख रहे हैं। ऐसे में मुखिया का चुनाव करना पार्टी के लिए एक बड़ी चुनौती होने वाला है। जब सरकार बनेगी तो मुखिया यानी मुख्यमंत्री कौन होगा, ये सबसे बड़ा सवाल है।
कहाँ काम करेंगे ये मेरी पार्टी तय करेगी।
नाम या अलग अलग पहचान या चेहरे नहीं हैं।
सरकार का नेतृत्व कौन करेंगे ये पार्टी का विधायक दल और केंद्रीय नेतृत्व तय करेगा।
चलिए अब आपको बताते हैं कि कुर्सी की लड़ाई में कौन-कौन दावेदार है। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री की रेस में कई चेहरे हैं। सबसे पहले बात shivraj singh चौहान की, मौजूदा मुख्यमंत्री हैं और 15 साल से ज्यादा वक्त से प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। प्रहलाद पटेल अगला नाम है, केंद्रीय मंत्री हैं और पीएम के बेहद करीबी माने जाते हैं। अगला नाम है नरेंद्र सिंह तोमर का, ये भी केंद्रीय मंत्री हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया भी मुख्यमंत्री पद के दावेदार बताए जा रहे हैं। उधर बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय भी सीएम पद के दावेदार हैं। और अगर अब बात करें छत्तीसगढ़ की, तो यहां से Raman Singh CM पद की रेस में सबसे आगे बताए जा रहे हैं। प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष arun sao भी मुख्यमंत्री पद की रेस में हैं। इसके अलावा विष्णुदेव साय और ओपी चौधरी भी सीएम पद की रेस में हैं। तमाम ये वो फेस जो सीएम पद की रेस में हैं, वो नाम और वो चेहरे हमने आपको दिखा लिए, लेकिन किसके नाम पर अंतिम मुहर लगेगी ये मंथन जारी है। और इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान जुड़ चुके हैं। अजय धवले जी हैं, बीजेपी के प्रवक्ता हैं, और राम पांडे जी हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं। सीधे रुख कर लेते हैं। अजय जी, क्या चर्चाएं चल रही हैं आपके खेमे में?
जी देखिए अपर्णा जी, आज तो चर्चाओं का दौर से अधिक भारतीय जनता पार्टी में उत्साह का माहौल है और मध्य प्रदेश की जनता ने जो अभूतपूर्व जनादेश दिया है हमारे संगठन को, हमारे कार्यकर्ताओं को, उन सब की ओर से मध्य प्रदेश की साढ़े नौ करोड़ जनता को स्नेह ज्ञापित करने और धन्यवाद ज्ञापित करने का समय है। निश्चित रूप से अभी प्रश्न सरकार बन रही है तो मुख्यमंत्री का प्रश्न आएगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की परंपरा है कि वो उस परंपरा के तहत जो भी मुख्यमंत्री का चेहरा होगा उसे संसदीय परंपरा के तहत घोषित भी किया जाएगा। लेकिन आज मध्य प्रदेश की आपके चैनल के माध्यम से, प्रतिष्ठित चैनल के माध्यम से मध्य प्रदेश की साढ़े नौ करोड़ जनता को हम धन्यवाद ज्ञापित करते हैं कि इस ऐतिहासिक जनादेश ने आज आपने देश में एक नए प्रतिमान स्थापित किया कि विकास के एजेंडे पे जब जब वोट मांगा जाता है तो प्रो इनकम्बेंसी का वोट होता है और पॉपुलर सरकार को पॉपुलर मैंडेट मिलता है। तो भारतीय जनता पार्टी को मध्य प्रदेश की जनता ने जो आशीर्वाद दिया है उसी आशीर्वाद अनुरूप मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री भी आएंगे और नई सरकार भी उसी अनुरूप कार्य भी करेगी।
जी, आपकी पार्टी में मंथन हो रहा है कि कौन होगा सीएम फेस। मंथन का दौर तो कांग्रेस में भी जारी है। राम पांडे जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राम पांडे जी, गलत नहीं कह रही हूं ना मैं कि मंथन तो आपकी पार्टी भी कर रही है?
नहीं कर रही है, ये इनका विशेषाधिकार है। ये पार्टी प्रचंड बहुमत से जीती है, मोदी जी की गारंटी से जीती है। शिवराज जी ने बहुत ज्यादा सभाएं ली थी, उनकी लाडली बहना के कारण भी वोट मिले हैं। तो ये सारे कारण जो है बीजेपी को एक अधिकार देती है कि वो अपना मुख्यमंत्री जिसको चाहे वो बनाए। लेकिन मोदी जी की गारंटी थी तो प्रधानमंत्री जी तो मुख्यमंत्री बनने आएंगे नहीं, वो तो प्रधानमंत्री पद छोड़ेंगे नहीं। तो सबसे ज्यादा काम
नहीं नहीं, आप शायद मेरा सवाल नहीं समझे। मेरा सवाल ये नहीं था कि उनकी पार्टी में किस नाम को लेकर मंथन चल रहा है तो कांग्रेस का उस पर फेवरेट चेहरा कौन सा है।
जी।
मेरा सवाल ये था कि मंथन वहां सीएम फेस को लेकर चल रहा है तो कांग्रेस के अंदर भी मंथन चल रहा होगा ना। आपकी पार्टी के मंथन करने के कारण तो अलग है, आप बेहतर समझते हैं इस बात को।
तो नहीं, हम क्यों मंथन करेंगे? हम तो भारतीय जनता पार्टी को ही पसंद नहीं करते, तो उनके मुख्यमंत्री दावेदार को क्यों पसंद करेंगे?
अरे नहीं राम राम पांडे जी, मेरा सवाल यह है कि आपकी पार्टी में मंथन तो हार के कारणों को लेकर चल रहा होगा ना, मैं उस पर आपसे सवाल पूछ रही थी।
जी, मंथन करें या नहीं करें, हार के कारण तो सबको पता है, आपको पता है, मुझे पता है, पार्टी को पता है, जनता को पता है, सबको पता है। अब मंथन करना जरूरी होता है बस कि हाँ ठीक है, शायद कोई नई बात निकल कर आ जाए, विधायकों की राय पूछ ली जाए जो चुनाव लड़े हैं। लेकिन ये सबको पता है कि चुनाव क्यों हारे हैं और भारतीय जनता पार्टी क्यों चुनाव जीती है। मंथन की एक प्रक्रिया होती है, नियम होता है, तो वो किया जाएगा और शायद कुछ नई बात निकल कर आ जाए। लेकिन मैं समझता हूं प्रवक्ताओं को, हमारे कार्यकर्ताओं को, जनता को, मीडिया को, सबको पता है क्यों कांग्रेस क्यों हारी और भारतीय जनता पार्टी क्यों जीती।
जी ठीक है।
जी।
आलोक वत्स जी, सर जीत तो बहुमत के साथ और शानदार जीत मिली है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में भी बीजेपी को, लेकिन खासतौर पर अगर बात की जाए मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ की, सर आपका अनुभव, आपका विश्लेषण क्या कह रहा है? सीएम फेस को लेकर जो मंथन चल रहा है उस पर फोकस किस चीज पर होगा?
देखिए, जो जीत का कारण है वो बड़ा स्पष्ट है। अब इस देश में जो परंपरा चल गई है नई राजनीतिक, उसमें वही दल को लोग एक्सेप्ट करेंगे जो दल काम करके देगा और लोगों को राहत दिलाने का काम करेगा। सिर्फ बातें बनाने पे रहेगा उसकी वो वो दल अब चलने वाला नहीं है। कांग्रेस के लोग ओवर कॉन्फिडेंस में थे, कांग्रेस के लोग एरोगेंटली बिहेव कर रहे थे, जबकि प्रधानमंत्री मोदी जी ने एड़ी चोटी की जोड़ लगा दी थी ये कन्विंस करने में कि हम जो कहेंगे वो करेंगे और हमने जो कहा वो किया। और यही काम शिवराज चौहान, शिवराज जी ने भी किया कि उन्होंने जो भी उनकी योजनाएं थी उसका डायरेक्ट बेनिफिट लोगों को मिला है। ये भी एक बहुत बड़ा कारण था इस प्रचंड बहुमत का। और रही बात कि कौन मुख्यमंत्री होगा, तो देखिए भारतीय जनता पार्टी सरप्राइजेस देने के लिए भी जानी जाती है। तो अभी बहुत से नाम हैं जो घूम रहे हैं, किसके ऊपर ये ताज सजेगा ये हाईकमान का फैसला होगा और ये हाईकमान ही तय करेगा और किसी के बस का नहीं है कोई भी प्रेडिक्शन करना। हम लोग तो खैर कुछ भी प्रेडिक्शन करेंगे तो उसका कोई मतलब नहीं होगा, लेकिन ये फैसला हो जाएगा।
जी। आलोक जी, नहीं नहीं प्रेडिक्शन नहीं, बस जो नाम चल रहे हैं रेस में उनको लेकर चर्चाएं हैं, तो एक चर्चा हम भी कर रहे हैं सर। लेकिन मुझे याद आता है हरियाणा का चुनाव, जब पहली बार बीजेपी जीत कर आई तो मनोहर लाल खट्टर का नाम जब सामने आया तो हर कोई हैरान रह गया, क्योंकि वो नाम तो कहीं भी शामिल था ही नहीं किसी भी रेस में।
हो सकता है
तो क्या आपको लग रहा है कि ऐसा सरप्राइज बॉम्ब यहां भी हो सकता है?
अपर्णा जी, अपर्णा जी, ऐसी कोई सरप्राइज आपको यहाँ भी देखने को मिल सकती है।
अच्छा
होगा पार्टी का ही आदमी होगा, कैडर बेस्ड ही, लेकिन कोई भी हो सकता है और कहीं कोई मरमरिंग नहीं होगी, ये भी आपको बता दूं।
जी जी,
कोई उथल पुथल, कोई नाराजगी, कोई ऐसा दौर नहीं चलेगा कि मना इस गुट को मनाया जा रहा है उस गुट को। जो हाई कमान का फैसला होगा वो सर्वमान्य होगा और जिसके सिर पर भी ताज सजेगा सबको सर्वमान्य होगा।
तो कौन हाईकमान, तो कौन नहीं मानता हाईकमान का फैसला?
जो भी दूल्हा बने, जो भी दूल्हा, जो भी दूल्हा बनेगा सब उसके बाराती बन जाएंगे।
अच्छा धवले जी, दूल्हा तो होगा जरूर और कोई भी हो सकता है, लेकिन कोई फूफा जी नहीं होगा, मतलब कोई नाराज नहीं होगा। क्या वाकई ऐसा है क्या? क्या सरप्राइज के लिए आप लोग भी तैयार हैं?
देखिए अपर्णा जी, भारतीय जनता पार्टी को जितने भी लोग कवर करते हैं, मीडिया खासकर, वो आप जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी में हमेशा कार्यकर्ता भाव होता है। जब भी किसी कार्यकर्ता को कोई जिम्मेदारी दी जाती है, कोई दायित्व दिया जाता है, तो उसका प्रथम कार्य होता है उस दायित्व का समर्पण भाव से निर्वहन करना। और निश्चित रूप से माननीय मुख्यमंत्री shivraj singh चौहान जी को दो हज़ार चार पाँच में ये दायित्व जब मिला था, उन्होंने विगत अठारह वर्षों में इस दायित्व का संपूर्ण समर्पण भाव से निर्वहन भी किया है। निश्चित रूप से यदि ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी एक स्ट्रेटेजी के तहत लड़ी थी, आदरणीय अमित शाह जी जी की जो रणनीति थी, उस रणनीति के तहत एक सामूहिक नेतृत्व, जेपी नड्डा जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी उनका मार्गदर्शन, मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के शुभंकर प्रदेश अध्यक्ष हमारे विष्णुदत्त शर्मा जी का कोऑर्डिनेशन और केंद्र की सारी जो टीम लगी थी उनका ये संयोजन में ये चुनाव हुआ है। तो बहुत ही बेहतरीन मैंडेट इस पूरे कोऑर्डिनेशन से भारतीय जनता पार्टी को मिला है।
लेकिन धवले जी, बेहतरीन मैंडेट मिला है आपको, हम लगातार कल भी चलाते रहे और सबसे ज्यादा दर्शकों ने लाइव हमारे ही चैनल को देखा है।
तो निश्चित रूप से
आ, लेकिन मेरा सवाल यहाँ पर यह है कि जो बेहतरीन मैंडेट मिला है और जो तमाम स्ट्रैटेजियों का आपने जिक्र किया है, shivraj singh चौहान कहाँ हैं उन तमाम स्ट्रैटेजीज के बीच में?
देखिए अपर्णा जी, हमने किस सरकार के किस सरकार के कामों पे वोट मांगा, किस सरकार की नीतियों पे वोट मांगा। आदरणीय मुख्यमंत्री shivraj singh चौहान जी की कार्य बीस वर्षों के कार्यकाल के ऊपर ही भारतीय जनता पार्टी ने वोट मांगा है। तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी का जब सामूहिक नेतृत्व जनता के बीच में आशीर्वाद मांगने जा रहा था, तो उन्हीं की योजनाएं थी, उन्हीं की नीतियां थी, लाडली लक्ष्मी लाडली बहना या संबल योजना हो, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना हो, इतनी सारी अनेकों योजनाएं शिवराज जी ने जो जनकल्याण के काम किए और इसको जो साथ मिली है, देश में जो मोदी जी की गारंटी चल रही है और भाजपा का भरोसा, ये एक कंसोलिडेटेड जब हुआ तब ये ऐतिहासिक बहुमत आया। इसके साथ साथ आपको बताना चाहूंगा अपर्णा जी, भारतीय जनता पार्टी का मध्य प्रदेश का जो संगठन है वो देश में सबसे बेहतरीन कार्य करने वाला संगठन है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी इसकी सार्वजनिक रूप से तारीफ कर चुके हैं, क्योंकि पैंसठ हजार डिजिटलाइज बूथ है मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के संगठन के, और इन बूथों पे हमारा डिजिटलाइज कार्यकर्ता जिसने तत्काल रूप से जो भी संगठन की योजनाएं थी उन योजनाओं का क्रियान्वयन किया, वोट निकालने से लेकर मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रम हो, विधानसभा सम्मेलन हो, फिर बूथ विजय संकल्प अभियान हो, आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष माननीय विष्णुदत्त शर्मा जी के नेतृत्व में हमारे प्रत्येक बूथ के कार्यकर्ताओं ने, पन्ने के कार्यकर्ताओं ने, अर्ध पन्ने के प्रमुख ने, बूथ संयोजकों ने, बीएलए एजेंट ने, इन सबने बेहतरीन कार्य किया।
तो क्या कहीं राम पांडे जी जो तमाम बेहतरीन कार्य और पूरी प्लानिंग का खुलासा यहाँ पर धवले जी कर रहे हैं, क्या यही वजह तो नहीं कि प्रधानमंत्री आज सदन के अंदर कहते हैं कि विपक्ष को इस हार से सीखने की आवश्यकता है?
नहीं, ये तो सब बकवास है, ये कोई भी कारण नहीं है जीतने का। ना भारतीय जनता पार्टी ने काम किया, ना नेताओं ने काम किया, हर जगह एक ही काम किया है, हिंदू मुस्लिम और ईवीएम, इसके अलावा कुछ नहीं। जहां भी ये जाते हैं नफरत की बात कर,
अब भी आप ईवीएम पर हैं।
यदि जैसे आपने धवले जी से सवाल जवाब किए हैं और सुने हैं तो मुझसे भी करते रहिए, मैं जवाब देता रहूँगा। नहीं बोलने देंगे तो नहीं बोलूँगा, जैसा आप चाहें।
नहीं सर, आप बोलिए, मैं तो उनसे भी उन्हें भी टोक रही थी, अब आप बोलते रहिए।
जी, तो जब मैं बोल रहा हूँ कि ईवीएम है तो है और धर्म है तो है। अभी ये देखिए कितना बड़ा अखबार है, इसमें ये लिखा है कि सनातन धर्म की जय हुई है। ठीक है, अखबार के फ्रंट पेज पर जो भेजे आई है, ये स्वदेश अखबार है, ये मेरा नहीं है, मैं मीडिया के अखबार की बात कर रहा हूँ।
नहीं नहीं, आप हमें अखबार मत दिखाइए, दर्शकों के पास जो तमाम इसके पाठक होंगे अखबार पहुंचा होगा, लेकिन आप यहाँ आप कह रहे हैं कि ईवीएम की वजह से बीजेपी को जीत हासिल हुई है, ये आप बात कह रहे हैं इस मंच पर।
एक नहीं सैकड़ों कारण होते हैं हार जीत के, बड़े कारण मैं ये दो बता रहा हूँ। हिंदू मुस्लिम करना, जैसे प्रधानमंत्री भी आए थे, उदयपुर की घटना थी, कन्हैया लाल की कन्हैया लाल की बातें यहाँ कर रहे थे। मध्य प्रदेश में हिंदू मुस्लिम विवाद के बैनर पोस्टर छप रहे थे, भारतीय जनता पार्टी का भाषण हिंदू मुस्लिम विवाद के कहीं कंप्लीट ही नहीं होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि धर्म का सम्मान सभी करते हैं, भारतीय जनता पार्टी अपने दुष्प्रचार में इतनी एक्टिव है कि वो झूठ को जनता के सामने सच में परिवर्तित कर देती है। भारतीय जनता पार्टी धर्म के कितने भी विरोध काम करें, लेकिन जनता के सामने ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी धर्म के साथ है। कांग्रेस कितना भी धर्म समर्थक हो, कितने भी धर्म के काम करे, कितने भी पूजा पाठ करे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का जो दुष्प्रचार है इतना स्ट्रांग है कि कांग्रेस के जो धार्मिक कार्य हैं या अच्छे कार्य हैं उनको भी नकारात्मक बनाने में भारतीय जनता पार्टी सक्षम है। फिर चुनाव आयोग का पूरी तरह से दुरुपयोग हुआ है, चुनाव आयोग ने पूरी धांधली की हुई है। बालाघाट की घटना हो, उज्जैन की घटना हो, पैसा बांटा गया हो, भले ही उसको लाडली बहना नाम दिया गया हो, लेकिन कैश बांटा गया हो, और प्रधानमंत्री यूपी में जाकर कहते हैं ये बंद होना चाहिए, ये रेवड़ी कल्चर बंद होना चाहिए, सारे देश में भाषण देते हैं और प्रधानमंत्री स्वयं यहाँ रेवड़ी बांटने के लिए आ जाते हैं। तो ये भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री के इन सबके जितने भी घोटाले हैं वो सारे जनता माफ कर देती है केवल एक धर्म के कारण। अब नरेंद्र सिंह तोमर का जो वीडियो आता है वो मुख्यमंत्री पद के दावेदार है, वो भी मुख्यमंत्री पद की दौड़ में है, आपने उनका फोटो नहीं लगाया है, शायद उन पर यही सौ करोड़ का उनका वीडियो आ गया है, इसलिए नरेंद्र सिंह तोमर को पीछे कर दिया गया है। वो केंद्रीय मंत्री हैं, कृषि मंत्री हैं, वो भी प्रबल दावेदार हैं, उन पर इतने घोटाले के आरोप लग गए हैं, लेकिन वो घोटाले नहीं आ पाए सामने, क्योंकि हमारा प्रचार धीमा है और भारतीय जनता पार्टी का दुष्प्रचार बहुत ज्यादा है।
लेकिन
यदि वो वीडियो को हम जनता को बताने में सफल हो जाते तो प्रधानमंत्री तक को इस्तीफा देना पड़ता। मध्य प्रदेश में सरकार बनने की तो बहुत बड़ी बात है। तो इनके जो घोटाले हैं वो हम जनता तक नहीं पहुंचा पाए हैं और सारी बातें पहुंचा भी तो, लेकिन हमारे देश में धर्म के प्रति इतनी बड़ी आस्था है कि जनता सारे खून माफ कर देती है। इसलिए इनका मुख्यमंत्री कोई भी बने, बस उसको कट्टरता आनी चाहिए, झूठ बोलना आता हो, झूठ को उसको जुमला कन्वर्ट करना आता हो, घोषणाएं करना आता हो, घोषणाएं पर घोषणा करना आता हो, जिससे पुरानी घोषणाएं वो भूल जाए, ये भूल जाए पंद्रह लाख आना है, दो करोड़ आना है, बुलेट ट्रेन आनी है, पचासों बातें हैं, ये सारी बातें फालतू है, बेईमानी है।
ठीक है सर, क्योंकि आपने मुझ पर आरोप लगाया था कि मैं आपको बोलने नहीं दे रही थी, इसलिए मैंने अब आपको बोलने दिया।
मैं रिएक्शन लूंगी बीजेपी प्रवक्ता का, लेकिन मैं आपसे एक बात यहां पर समझना चाहती हूं। आपने तमाम बातें कही और आपकी नजर में बातें सही कि बीजेपी दुष्प्रचार करने में माहिर है। आपने कहा, आपने कहा कि आप तमाम अच्छे काम करते हैं, लेकिन बीजेपी उन कामों को एक नेगेटिव नैरेटिव में सेट कर देती है। लेकिन इसका मतलब ना कि बीजेपी कार्यकर्ता जमीन पर निकलते हैं, काम तो करते हैं ना। अगर आपके कार्यकर्ता जो आपके लीडर कहते हैं मोहब्बत की दुकान, अगर उसका दुकान का प्रचार करने के जमीन पर उतनी ही मेहनत करते तमाम नेता भी आपके, तो शायद उस मोहब्बत की दुकान का असर दिखता।
नहीं, बिल्कुल नहीं करते। जी।
आपके लीडर तो ये मानकर चल रहे थे मध्य प्रदेश के अंदर खास तौर पर कि भाई यहाँ इतनी एंटी इनकम्बेंसी है, जीत तो हमारी हो ही जाएगी।
जी। जी। जी।
कमलनाथ ने कितनी जनसभाएं कही और shivraj singh चौहान कितना प्रचार कर रहे थे, वो आप खुद आपके पास डेटा होगा।
जी। जी। जी।
खैर, मैं पहले आपकी बात का रिएक्शन धवले जी से ले लेती हूँ। धवले जी,
अपर्णा जी, हमारी प्रचंड जीत पर हमें दंभ नहीं है और इनकी इतनी बुरी हार पर हमें उपहास नहीं है। देखिए, कांग्रेस का दोगलापन कैसे है, वैचारिक दोगलापन कैसे है, जब ये कर्नाटक और हिमाचल जीत जाते हैं तब उस ईवीएम की इज्जत बच जाती है, और आज जब मध्य प्रदेश हार गए तब वहां पे बल याद आ रहा है, इनको धन और बल याद आ रहा है। देखिए, मैं मेरे कांग्रेस के ऊर्जावान प्रवक्ता को ये भी बताना चाहूँगा कि जनता के बीच में जाएंगे, जनता की बातें करेंगे तो आप निश्चित रूप से कभी ना कभी आपको मौका मिलेगा। लेकिन कांग्रेस करती क्या है, आज अगर ये आपकी, आपके लिए अप्रत्याशित हार हुई है आपके, क्योंकि हमें तो पता था ये प्रत्याशित था हमें कि कांग्रेस इस तरीके से हारने वाली है, लेकिन आपके लिए अप्रत्याशित हार है, तो इन हार का कहीं ना कहीं समीक्षा होने की आवश्यकता थी, कहीं ना कहीं मंथन होना था कि हमें करणीय कार्य क्या करने। देखिए, हम जब हमारे बूथों पे जाते हैं तो हमारे बूथों को पंद्रह करणीय कार्य देते कि क्या-क्या करना है, जनता के साथ कैसी बात करनी है, अपने विकास के एजेंडे को कैसे पहुंचाना है। कांग्रेस कह रही थी इस पूरे चुनाव में कि जनता चुनाव जिताएगी, जनता, जनता भाजपा को हराएगी, जनता चुनाव जिताएगी, जनता चुनाव जिताएगी, लेकिन जनता के पास पहुंचना पड़ता है। कांग्रेस की लीडरशिप का मैं आपको बता दूं अपर्णा जी, इनके नेता Kamal Nath ji by road travel नहीं करते हैं, जहां भी जाना है चौपर से चले जाते हैं, पहली बात। दूसरी, इनकी पूरी कांग्रेस की कंसोलिडेटेड लीडरशिप ने जितनी सभाएं नहीं की उतनी हमारे माननीय मुख्यमंत्री shivraj singh चौहान जी ने सभाएं कर ली। दूसरी बड़ी बात। तीसरी बड़ी बात, हमारा एक बूथ का कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी की केंद्र से लेकर राज्य की योजनाओं के नाम गिना देगा, लेकिन कांग्रेस का नेतृत्व, कांग्रेस के प्रवक्ता, कांग्रेस की बाकी रीजनल लीडरशिप ये अपने करणीय कार्यों को जनता तक के नहीं पहुंचा सकती। लेकिन झूठ बोलना, भ्रष्टाचार के आरोप लगाना, भ्रष्टाचार का आरोप ये लगाते हैं। नरेंद्र सिंह तोमर जी के बेटे का वीडियो आया, इनके राष्ट्रीय प्रवक्ता ने पत्रकार वार्ता लेके कहा कि हम उस वीडियो की पुष्टि नहीं करते हैं। भ्रष्टाचार का जब ये आरोप लगा रहे थे तब गांधी परिवार के नेशनल हेराल्ड की सात सौ इक्यावन करोड़ रुपए की संपत्ति अटैच हो जाती है। आपको किस मुंह से आप भारतीय जनता पार्टी पे भ्रष्टाचार का आरोप लगा सकते हैं? जब हम विकास का एजेंडा ला रहे हैं, ये धर्म की बात कह रहे हैं, भगवान श्री रामलला पांच सौ वर्षों से टेंट में रहे, हमको ही नहीं पूरे विश्व को उनके उस भव्य दिव्य मंदिर की प्रतीक्षा थी। एक भारतवासी होने के नाते, एक सनातनी होते होने के नाते मैं राम जी को भी बोलता हूं कि हमारा कर्तव्य क्या था। जब भारतीय जनता पार्टी उस रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के पोस्टर लगा रही है, आपकी कांग्रेस को समर्थन करना था कि नहीं, यह हम सभी हिंदुओं की या सभी सनातनियों की अपेक्षा थी कि भगवान रामलला का भव्य दिव्य मंदिर बने। आप कह रहे कि भारतीय जनता पार्टी ने धर्म का मुद्दा बनाया। अरे भाई, जब उस सनातन धर्म को डेंगू, मलेरिया, कुष्ठ रोग, एच I V AIDS कहा जा रहा था, तब आपकी लीडरशिप कहाँ गई थी? आपके इंडी गठबंधन के पार्टनर थे। जब इजराइल और पैलेस्टाइन का युद्ध हो रहा था, हमास के साथ में आप लोग खड़े हुए, आपकी लीडरशिप का कभी आप लोगों ने विरोध किया? देश ये सब देख रहा है। एक ऐसा प्रधानमंत्री जिसको 14 राष्ट्रों ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया, उसको आपके राहुल गांधी जी पनौती कह रहे। आपकी पूरी की पूरी कांग्रेस की लीडरशिप, आपके कार्यकर्ता वो ट्विटर ट्रेंड कराने में लग गए। आपको यह समझना था कि जिस व्यक्ति की वजह से आज देश का मान विश्व में बढ़ा है, जिस जो विश्व का सबसे लोकप्रिय नेता है, समूचा विश्व उसके नेतृत्व।
धवले जी, आपने बहुत कुछ समझा लिया, लेकिन राम पांडे जी समझने के मूड में यहाँ पर मुद्रा में दिखाई नहीं दे रहे हैं। राम पांडे जी से बस मेरा इतना ही एक और सवाल है सर, अगर आप नाराज ना हो, क्योंकि समझ समझ रहे हैं कि ठीक है रिजल्ट नहीं आया है पक्ष में, लेकिन नाराजगी पत्रकारों से अच्छी नहीं है। बात यहाँ पर छत्तीसगढ़ को लेकर भी जरा मैं कर लेती हूँ। छत्तीसगढ़ का तो सर आकलन जो निकलकर सामने आया नतीजा, वो तो बीजेपी के नेता भी नहीं कर रहे थे कि ऐसी जीत छत्तीसगढ़ में मिल जाएगी। वो अपने आप को मुकाबले में मान रहे थे लेकिन जीत में नहीं मान रहे थे। क्या उसके लिए चुनाव आयोग को आप ठहराएंगे दोषी, या उसके लिए भी आप ईवीएम को कटघरे में खड़ा करेंगे?
जी, ये तो मीडिया भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, देश का कोई भी बुद्धिजीवी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, कांग्रेस भी नहीं कर रही थी, जनता भी नहीं कर रही थी, भारतीय जनता पार्टी भी नहीं कर रही थी, तो फिर कैसे हो गया? तो इसीलिए तो मैंने ईवीएम पर सवाल उठाया था कि भाई जब फ्रांस, इंग्लैंड, जर्मनी, जापान के इतने एडवांस दोस्त हैं, देश हैं, इतने समृद्ध देश हैं, पूरी दुनिया ने ईवीएम बंद कर दिए, तो फिर भारत में क्यों चल रही है?
सर तो तेलंगाना में कैसे जीत गए आप?
जी, मैं वही कहूंगा ना, आप ये कहेंगे कर्नाटक में क्यों जीत गए, मध्य प्रदेश में छियासठ सीटें क्यों जीत गए, यहाँ क्यों जीत गए, वहां जीत गए, ये अमेरिका, इंग्लैंड, ब्रिटेन क्या पागल देश है क्या?
सर बालाघाट की नहीं, सर भारत की बात कर लेते ना, बालाघाट की आपने बात करी, बालाघाट में भी तो बीजेपी के नेता हारे हैं ना।
इनको अकल नहीं है क्या? नहीं नहीं नहीं, ठीक है, मैंने मैडम, कांग्रेस का हारने का कारण यह है कि जब बीजेपी प्रवक्ता बोलता है तो उसको टोका नहीं जाता और कांग्रेस प्रवक्ता को चार बार टोका जाता है, उसे अपनी बात नहीं बोलने दी जाती है। अभी उन्होंने धर्म के मामले पर इतना ज्ञान बांटा, मोनिका भट्टी का नाम सुना है आपने किसी से? नहीं सुना होगा। क्यों नहीं सुना? क्योंकि उनका प्रचार नहीं किया गया। वो रामायण जलाती हैं, रामायण की प्रतिलिपियां जलाती हैं, उन्होंने हिंदू धर्म को कसम खत्म करने की कसम खाई है, उनको भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश में टिकट दिया।
तो हमने कहा ना कि हम नहीं बता पाते हैं कि भारतीय जनता पार्टी रियली में धर्म की विरोधी है। अब बताइए, प्रधानमंत्री अपनी मां के मरने पर अपने बाल नहीं कटवाते हैं, इससे बड़ा अधर्म क्या होगा कि जो अपनी मां का नहीं हो सकता वो देश का क्या होगा? प्रधानमंत्री बाल नहीं कटवाते हैं, इससे बड़ा धर्म का विरोध क्या होगा?
अरे आप फिर प्रधानमंत्री के बालों के पीछे पड़ गए।
हमारे हिंदू धर्म पता था, पता था, तो
राम पांडे जी, बस अब वही बात है ना, चर्चा को आप कहीं भी ले जाएंगे, कटघरे में खड़ा कर देंगे, कभी पत्रकारों को, कभी ईवीएम को, कभी किसी और चीज
नहीं बोलने
जा रही है।
को।
राम जी समझिए, राम जी देश
नहीं होता, मुझे नहीं बोलने देंगे।
ठीक है, एक आखिरी रिएक्शन देखिए, समय नहीं है मेरे पास, इससे पहले कि आप मुझे कटघरे में खड़ा कर ले, समय नहीं है मेरे पास।
आज मोदी जी के पीछे खड़ा है, आपको भी मोदी जी के पीछे खड़ा होना पड़ेगा।
आलोक वत्स जी, क्या कहेंगे इस जवाब को लेकर आप?
कांग्रेस ऐसे प्रधानमंत्री जी के ऊपर आक्षेप लगाएगी तो आप फिर 44 से भी नीचे चले जाएंगे, चार सांसद नहीं।
देखिए, जो कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, मैं उनसे इतना ही पूछना चाहूंगा कि अगर ईवीएम खराब था तो ईवीएम तेलंगाना में कैसे ठीक हो गया?
सर ये पूछा मैंने भी।
आप पे रखते हैं कि धार्मिक राष्ट्र चलाने वाले आप भाव
तेलंगाना का ईवीएम कोई और, तेलंगाना का ईवीएम कोई और कंपनी बनाया था। और दूसरी चीज कि
ठीक है,
देते हैं क्या?
ये अहंकार में थे, ये अहंकार में थे, ये ये दम में थे।
माफी के साथ सभी तीनों मेहमानों से समय इतनी ही इजाजत देता है मुझे। बहुत शुक्रिया आपका चर्चा में शामिल होने के लिए। और देखिए, बहस ये होनी चाहिए थी कि कहां हारे, कहां चूक हो गई और कहां इंप्रूव करना है, कहां बेहतर करना है, लेकिन बहस इस बात पर हो रही है कि दूसरे ने हमसे बेहतर कर लिया, ये हमारी कमजोरी नहीं है, ये उसकी ताकत है। खैर, सीएम कौन होगा मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में, उसकी सबसे पहली तस्वीर, सबसे पहली अपडेट आपको देखने को मिलेगी सिर्फ और सिर्फ news18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ पर। खबरों के लिए लगातार जुड़े रहिए हमारे साथ।
मध्य प्रदेश हो या छत्तीसगढ़, नतीजों की सबसे सही सटीक खबर पहुंचाने में सबसे आगे रहा news18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़।
सबसे पहला रुझान
जीत की सबसे पहली खबर हो
मध्य प्रदेश में, रुझानों में बीजेपी को प्रचंड बहुमत।
एक सौ बासठ सीटें रुझानों में काफी बड़ा डिफरेंस है ये।
या सरकार बनने की सबसे बड़ी खबर,
सबसे बड़ा सरप्राइज दे रहा है छत्तीसगढ़, वहां पर भी कमाल हो गया है। वहां पर भारतीय जनता पार्टी ने बढ़त बना ली है।
सबसे पहले आप तक पहुंचा news18, election news, polling day, exit poll, election results, हर जगह।